नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UP ANM 2022 document verification के लिए कल आपका एडमिट कार्ड जारी होने वाला था और हमने आपको सभी को बताया भी था कल शाम को, लेकिन कुछ टेक्निकल एरर की वजह से या कुछ टेक्निकल इशू की वजह से आयोग की तरफ से कल आपका डीबी का लेटर जारी नहीं किया गया। आज हंड्रेड परसेंट जारी होने वाला है और कल हमने आप सभी से कहा भी था कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन प्रतिशत आप मान के चलें कि आपका जारी नहीं भी होगा और ये आपका सौ प्रतिशत भी हो सकता है। फाइनली वही देखने को मिला। तो डीबी आपका वो लेटर तैयार है, केवल उसको जारी किया जाना था, तो उसमें कुछ दिक्कतें आ गई, कुछ टेक्निकल उसमें पहलू बताए जा रहे हैं, तो इसकी वजह से कल आपका डीबी का एडमिट कार्ड जारी नहीं होगा। जो डीबी का लेटर है इसको आप डीबी का एडमिट कार्ड समझना, प्रवेश पत्र, जिस पर आपका किस दिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रहेगा और किस शिफ्ट में रहेगा ये आप जान पाएंगे। ठीक है, तो आज किस समय तक जारी होगा तो ये तो नहीं कह सकते बिल्कुल एग्जैक्टली, लेकिन आज किसी भी समय हो सकता है कि ग्यारह बारह बजे तक, हो सकता है कि शाम भी हो जाए, लेकिन बहुत ज़्यादा लेट नहीं होगा, आ जाएगा आज। और जो भी आपकी तैयारियां हैं प्रमाण पत्रों को लेकर के, या बहुत सारे आपके सवाल होते हैं, कल समझ लीजिए कि कई घंटे हमने सुबह भी, दोपहर को भी, शाम को भी आप सभी के मैं कमेंट के रिप्लाई लगातार कर रहा था। कल वीडियो भी देखेंगे आप, कम आया होगा। हमारी कोशिश ये थी कि आप सभी को जो है, जो भी आपकी समस्याएं हैं, क्योंकि वीडियो आपने देखा कि नहीं देखा, पूरा आपने नहीं देखा, स्किप किया आपने, तो हमने कोशिश ये भी की, लेकिन उसमें आप समझ लीजिए कि थोड़ा सा समय ज़्यादा लग जाता है और सभी की रिप्लाई भी नहीं हम दे पाते हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि थोड़ी देर में, बस लगभग एक घंटे के बाद हम एक वीडियो लेकर के आएंगे, ज़्यादा नहीं, लगभग दस मिनट का करेंगे, लेकिन उसे आप पूरा देखिएगा। और एक संक्षिप्त में मैं आपको बता दूं कि जाति निवास को लेकर के, निवास को लेकर के आपने जो निवास, जो आपने एड्रेस फॉर्म में भरा है, आप ये समझिए कि वेरिफिकेशन आपका कैसे किया जाएगा, कहाँ से किया जाएगा। जो आपने जानकारी फॉर्म में दी है उसी को तो वेरीफाई किया जाएगा। तो फॉर्म में आपने जो एड्रेस भरा होगा वही उसी का निवास होना चाहिए। वो निवास उत्तर प्रदेश का, चाहे आपके पति पक्ष का हो चाहे आपके पिता पक्ष का हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है बहुत ज़्यादा। लेकिन जो जाति प्रमाण पत्र है, जब ये लिख दिया गया है डीबी के नोटिस में कि आपकी पिता पक्ष से निर्गत होना चाहिए, अब उसमें ये लोग मजबूरी नहीं समझेंगे कि दस साल पहले की शादी हुई है, पंद्रह साल पहले की शादी हुई है, बहुत तरह की चीज़ें हैं उसमें। और लेकिन फिर भी जो आयोग का निर्णय है हम लोगों को उसी के अनुसार उसमें, और हमने ये भी ऑप्शन दिया था कि चलिए आपने पुराना आपके पास है ही नहीं पिता पक्ष का, तो आप एक नया बनवा लीजिए। आप लेखपाल महोदय के पास जाइए अपने मायके पक्ष वाले तहसील में, अगर सेम तहसील हो तो भी आपको अपने पिता के नाम से आख्या लगवानी है। और जो आपका बनेगा जाति प्रमाण पत्र, उस पर कुछ लोगों का ये भी कहना था कि पिता का नाम, पति का नाम, दोनों में नाम हो सकते हैं, केवल पिता का भी नाम हो सकता है, उससे कोई दिक्कत नहीं है, जैसे भी बना हो, लेकिन उसमें पिता वाली रिपोर्ट पे बनना चाहिए उसको। ऑफलाइन बना हो, ऑनलाइन बना हो, जो भी आपने नया भी अगर बनवाया हो तो भी आप लेकर के जाइए, और पुराना वाला आपके पास रहेगा रहेगा। और वो आप वहाँ पे बता सकते हैं कम से कम कि हमारा नहीं बन पाया था पहले, या हमारी मैरिज बहुत पहले की हुई थी और हम ये नया बनवाए थे। हालांकि वो पाँच एक दो हज़ार बाईस के पहले का ही ढूंढेंगे वो, जो वहाँ पे अधिकारी कर्मचारी रहेंगे। तो उसमें फिर हमने ये भी कहा था, सुझाव दिया था आप सभी को, क्योंकि जहाँ पे कुछ हो ही नहीं सकता तो वहाँ पे कितना हम लोग प्रयास कर सकते हैं अपने स्तर से, वो कोशिश हमें कर लेना चाहिए ताकि हम डीबी में रिजेक्ट ना हो। तो हम एक शपथ पत्र भी लिखवा लें कि हमारी जो जाति है, जो पिता के नाम से हमारा बना है जाति प्रमाण पत्र, वो हमारे हमारे पिता की ही जाति है, हमारी जाति चेंज नहीं हुई है, सेम कास्ट में ही हमारी शादी हुई है, शायद उससे काम बन जाए। लेकिन ये आयोग के ऊपर निर्भर करेगा, क्योंकि आयोग ने कहीं पर कोई डीबी में नोटिस में कहीं पर कोई लिखा नहीं ऐसा सोल्यूशन कि अगर नहीं है तो आप क्या करेंगे, उनको जो चाहिए वही उन्होंने बता दिया उसमें। तो ये सब चीज़ें हम अपने स्तर से प्रयास कर सकते हैं। तीसरी बात देखिए, जैसे कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, मैरिज सर्टिफिकेट है, मेडिकल सर्टिफिकेट, फिटनेस सर्टिफिकेट है, जो चीज़ें कोई डीपी के नोटिस में आपकी दिया नहीं है वो आप बनवाए ना बनवाए आपकी इच्छा, उसकी वजह से कोई रिजेक्ट नहीं होगा। नहीं देंगे तो बहुत होगा, आपसे वो प्रोविजनल भरवाएंगे या बोलेंगे बाद में उसको लाके जमा करो, इतना ही करेंगे उसमें। लेकिन आप उसी को लेकर के परेशान अगर हैं, और बाकी जो आपका इधर जिसकी वजह से आपका डीबी रिजेक्ट हो सकता है, जैसे एएनएम का जो आपका डिप्लोमा सर्टिफिकेट है उसमें जो छः महीने वाला इंटर्नशिप है, बहुत लोगों के पास वो है ही नहीं। एएनएम का जो यूपी स्टेट काउंसिल में जो फैकल्टी वाला जो रजिस्ट्रेशन होता है वो आपने करवाया कि नहीं करवाया, वो आपके पास है कि नहीं उसका पंजीकरण प्रमाण पत्र, जिसकी वजह से आपका डीबी रिजेक्ट हो सकता है। अगर आपने कोई गलती कर दिया, आप संविदा कर्मी नहीं थे, संविदा कर्मी आपने भर दिया, या कोई भी छोटी मोटी गलती है आपने उसके लिए एफिडेविट बनवाया नहीं, उसकी वजह से आपका डीबी रिजेक्ट हो सकता है। आपके पास कोई सर्टिफिकेट, कोई मार्कशीट अवेलेबल ना हो, उसकी वजह से आपका डीबी रिजेक्ट हो सकता है। आपने ईडब्ल्यूएस नहीं था फॉर्म में लेकिन यस कर दिया, आप उसके लिए एफिडेविट नहीं बनवाए हैं, वहाँ दिक्कत होगी। आपने ईडब्ल्यूएस पहले का नहीं है आपके पास पाँच एक दो हज़ार बाईस के पहले का, और आपने फॉर्म में एस कर दिया है, आप कैसे वेरीफाई करवाएंगे उसको? तो कुछ ना कुछ आपको सोल्यूशन अपने स्तर से भी ढूंढ के जाना होगा। और अगर आप में से किसी को कोई पता हो, जैसे आप में से किसी ने जाति प्रमाण पत्र बनवा लिया है पिता पक्ष का आपके पास, या जो भी चीज़ें आपके पास हैं, तो आप एक दूसरे, जैसे किसी का कमेंट आप भी देखते होंगे ना, आप भी रिप्लाई कर दिया करें उनको थोड़ा सा, थोड़ी सी हमारी मेहनत कम हो जाएगी, हम नहीं कर पा रहे हैं सबका, तो आप लोग भी प्लीज़ एक दूसरे का थोड़ा सा सपोर्ट करिए। ये मेरा आप सभी से विनम्र अनुरोध है, रिक्वेस्ट है।
इसके अलावा अनुभव प्रमाण पत्र है, जो अनुभव का दावा किए हैं, संविदा कर्मी हैं और अनुभव हमारा है, हमको अनुभव का भारांक चाहिए और आयु सीमा में छूट भी आपको मिलेगी, या अगर आप आरक्षित वर्ग के हैं, दोनों में जो बेटर होगा, जहाँ ज़्यादा मिल रहा होगा वो आपका अप्लाई होगा, दोनों एक साथ अप्लाई नहीं होंगे। अगर अनारक्षित हैं, ई डब्ल्यू एस हैं, तो फिर आपको अपने भारांक, अपने अनुभव प्रमाण पत्र के आधार पर आपको आयु सीमा में छूट मिलेगी, हंड्रेड परसेंट मिलेगी, जितने साल का आपका रहेगा उतने साल की छूट मिलेगी आपको। क्यू आर कोड वाला ही चलेगा। अब जो लोग हैं ही नहीं संविदा कर्मी, तो आपको क्यों परेशान होना इसमें। जो लोग हैं जिन्होंने स्पष्ट रूप से लिखा है डी उस नोटिस में, अनुभव प्रमाण पत्र वाले नोटिस में, कि जिन लोगों ने दावा किया है और जिनको अधिमानी अंक भारांक चाहिए, उनको क्यू आर कोड वाला ही डिजिटल प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा, जिस पर डी पी एम के सिग्नेचर होंगे और प्रति सिग्नेचर होंगे, उस पर होंगे प्रति हस्ताक्षरित सी एम ओ के। आपको अपने जिस ज़िले में आपने काम किया है उसी ज़िले के डी पी एम ऑफिस जा कर के आपको बनवाना है अपना अनुभव प्रमाण पत्र। अगर ये नहीं होगा तो फिर आप रिजेक्ट होंगे, दिक्कत होगी आपको, आपने अप्लाई किया आप दे नहीं पाए। वो ये नहीं सोचेंगे कि आपने नहीं दिया तो चलिए आपका ये माइनस कर देते हैं, फिर वहाँ पे वो क्या करेंगे आयोग के ऊपर निर्भर है। आपने एस सी का टिक कर दिया कैटेगरी में या ओ बी सी का टिक कर दिया और आप ओ बी सी या एस सी का, का वहाँ पे जाति प्रमाण पत्र पिता पक्ष वाला नहीं दे पाए, तो ऐसा नहीं होगा कि फिर आपको सामान्य वर्ग में काउंट करेंगे। ऐसा तब होता जब आपने ऑलरेडी सामान्य वर्ग टिक किया होता, जनरल कैटेगरी, भले ही आप ओ बी सी एस सी के हों लेकिन आपने जनरल कैटेगरी टिक कर दी है, फॉर्म में भर दिया है और आपके पास आपने वो सर्टिफिकेट दिखाएंगे ही नहीं डी वी के समय, तो आपको जनरल में ही काउंट किया जाएगा। या तो आप सर्टिफिकेट देते हैं, सब कुछ सही होता है, आपकी मेरिट अच्छी होती है, तब आप जनरल की सीटों पर या अनरिजर्व की सीटों पर फाइट करते हैं। तो ये सब कुछ ऐसी चीज़ें जहाँ से आपका डीबी रिजेक्ट हो सकता है, इसलिए मैं इन्हीं चीज़ों पर बात करता हूँ जिन चीज़ों की वजह से आपको दिक्कत होना ही नहीं, जो डीबी में कहीं भी नोटिस में कहीं मेंशन नहीं है, अब उसी पर लोग तामझाम बता रहे हैं, आप कंफ्यूज भी होते हैं, परेशान भी होते हैं। तो जो डॉक्यूमेंट्स आपके पास होना चाहिए नहीं है, उसमें क्या सोल्यूशन हो सकता है वो आप अपने स्तर से पूरा प्रयास करिए, कोशिश करिए कि उसमें हम कुछ क्या ऐसे साक्ष्य लेकर के जाएं कि हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रिजेक्ट नहीं होना चाहिए, एक्सेप्ट हो जाए। उसके बाद जब फाइनल मेरिट बनेगी तो तब देखा जाएगा, ठीक है। और मैं नहीं चाहता हूँ कि किसी का भी डीबी रिजेक्ट हो, लेकिन ऐसा लग रहा है यहाँ पे बहुत सारे लोगों का डीबी रिजेक्ट भी हो सकता है। उसमें कुछ अपीयरिंग वाले, जैसे जिनका रिजल्ट ही नहीं आया था एएनएम का पाँच एक दो हज़ार बाईस तक, तो वो तो पहले एलिजिबल थे ही नहीं, तो उन्होंने फॉर्म तो भर दिया लेकिन एलिजिबल ही नहीं थे आप। जीएनएम वाले हैं, ध्यान दीजिएगा, जीएनएम वाले हैं या फिर अन्य इसी प्रकार से हैं जो एलिजिबल नहीं है इस भर्ती के लिए, तो ऐसे लोगों का तो डीबी रिजेक्ट होना है, ठीक है। अब उनकी संख्या जितनी भी हो, लेकिन जो हम प्रमाण पत्र ही प्रस्तुत नहीं कर पाए कोई, वहाँ पे अगर कुछ दिक्कत होती है उसकी वजह से भी डीवी रिजेक्ट हो सकते हैं कुछ लोगों के, जिसके लिए हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी का भी डीवी रिजेक्ट ना हो जो पूरी तरह से एलिजिबल हैं। अब ऐसा है नहीं कि कोई जीएनएम का है या कोई अदर ऐसा है जो एलिजिबल नहीं थे, जिनकी अर्हता ही नहीं थी इस भर्ती के फॉर्म भरने की, अगर उन लोगों ने फॉर्म भर दिया या, या फिर अपीयरिंग वाले थे, तो फिर उनके लिए कोई समाधान नहीं है, क्योंकि आप पहले उस समय एलिजिबल थे नहीं।
तो उम्मीद करता हूँ आपको सारी बातें यहाँ पर समझ में आ गई होंगी। इसके बाद आपके जितने भी कमेंट्स हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द देखेंगे। वीडियो को पूरा देखा करिए आप सभी प्लीज़, और वीडियो को आप लोग प्लीज़ लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब आप सबसे पहले कर लेना।